मुजफरपुर के पांडे नवोदय कोचिंग सेंटर के बच्चों ने एस साल भी नवोदय की परिक्षा में लहराया परचम 13 शात्रों को मिली सफलता मुजफरपुर के प्रेम नगर बीवी गंज बरंपुरा रोड इस्थित पांडे नवोदय कोचिंग सेंटर के 13 बच्चों ने जवाहर नवोदय परिक्षा को पास कर सफलता हासिल की है सफल शात्रों को बिहार सरकार के आईटी मिनिस्टर इसराइल मंसूरी में प्रोचाहन हितु सम्मानित किया कोचिंग के संचालक सौरप पांडे ने बताया कि मुजफरपुर में जवाहर नवोदय परिक्षा में लगभग 80 शात्रों का चयन होता है जिसमें पिछले 30 वर्षों से पांडे नवोदय कोचिंग के 15 से 20 शात्रों का चयन होता है इस साल भी संच्था के 13 बच्चों ने सफलता हासिल की है पांडे नवोदय कोचिंग सेंटर में एडमिशन के लिए 7004912543 और 8271490168 पर संपर्क कर सकते हैं जिसमें 13 बच्चे हमारे कोचिंग से अभी हम लोग बैठे हैं पांडे नवोदय कोचिंग से जो बिभी नितरहाट नवोदय तिलया साहिनिकी स्कूल इन सब जो इसकूल हैं उसमें तयारी कराने का काम बड़ी हर्स के बाद है यह मुझपफपूर में हैं और मुझपपूर की लोगों को लगातार सेवा दे रहे हैं बहुत सारे मुझपफपूर के चात्र अभिभावगन उनको बाहर भेशते हैं दुसरे राज्यों में तयारी करने के लिए भेशते हैं लेकिन पांडे नवोदय कोचिंग सेंटर जो है लगातार सब खलता की उचाई पर जा रही है इस बार भी इस बार भी 13 चात्र इस बहुत सुख्रिया भी करते हैं और जितने भी बच्चे यहां जो सफलता प्राप्त किये हैं उसके और उजबल भविस की इस वर से हम कामना करते हैं आज पांडे नवोदय कोचिंग में पिछले दिनों जब आज नवोदय विद्याले परवेस परिक्षा क्लास 6 का रिजल्ट आया था इस रिजल्ट में पांडे नवोदय कोचिंग से 13 बच्चे सफल हुएं पूरे जीला में मुझपरपूर जीले में लगबग सारे 5000 के आस इस संस्थान पांडे नवोदय कोचिंग से कितने वर्सों से चला रहा है हर वर्स तीस वर्सों से निकलते आ रहा है और पिछले वर्स 15 बच्चे इस कोचिंग से सफल हुए थे और हर साल 12-15-20 रिजल्ट होते ही रहा है तैयारी किस तड़ी से बच्चे को एकदम जीरो से स्टार्ट किया जाता है क्यूंकि इसका जो प्रस्ण होता है वो एसे सी रेलवे के लेवल से थोरा नीचे कराता है और बच्चे को एकदम सुरू से स्टार्ट करके और समय समय पर गाइडलाइन करते हुए कैसे पढ़ना कितना देर पढ़ना है यह सब कराते हुए यहां पर तयारी कराए जाए जी होस्टेल के सुधा है हमारे बच्चे कुछ ऐसे ये रभी कुमार होस्टल से पास कि पीछे भी है देवान किसन ये लोग घुस्टल से पास कि मेरा कोचीन पंडे नौदे कोचीन प्रेम नगर बीवी गंज बढ़ंपूरा रोड में इस्तित है नए बेच हाल में ही दस दिन पहले शुरू हो चुकी है एडमिशन आ रहे हैं सुधान्सु सिंग कैसे तैयारी कैसे बहुत अच्छे से दिन रात मेहनत करना पड़ता है तब यह मुकाम मिलता है उनको क्या लगता था कि हो जाएगा बहुत पढ़ना परता है अच्छे से दिलाती थी सौर अच्छे गाइडलाइन देते थे हम लोग को पास करा ने क्या नाम है कोचिंग का पांड़े नवोदे कोचिंग सेंटर यू-पीसी अच्छे यहां परहाई कैसी आप लोगों को मिले है हमेशा से बहुत अच्छी थे एक्जामिनेशन के समय हमेशा सेट और इसके मॉडल पेपर होते हैं उससी बेजा दयानाता था और रिविजन अग्जाम से पहले तक नाम क्या हुआ देवेशन उपम्चादे मेरा नाम राजनंदी नहीं है और कैसे तयारी हुई है मैंने एक साल पढ़ा है और अच्छे से दिन रात मेहनत की है और इस काम के पहुंची हूँ अपने सपनों के आशिया को दे एक नई पहचान माभवानी डेक और प्रावेट लिमिटेट के साथ जो है और अच्छारिया देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बना दे और जहां मिलती है सभी प्रकार के इंडियन और इंपोर्टेट ग्रेनाई माभूल, सैनिटरी एवं कोटा स्टोन का अनोखा एवं आकरजग संग्रे माभवारी डेकॉर प्रावेट लिमिटेड मतलब अ कम्प्लीट फ्लोर सिलूशन्स न्यू जीरो माइल दादर रोड मुजफरपुर कॉल डबल नाई थी फोर सेवन पाई थी ट्रिपल वन महाकाल के पावन महीने सावन में सबसे बड़ा कवरेज महीना बाबा का देखिए सिर्फ मुजफरपुर लाइबना उपर